अस्सलाम वालेकुम। तो जनाब क्या हाल है आप सबके? और भी अल्लाह का शुक्र है कि मैं ठीक ठाक हूँ। और मैं आज बना रही थी दावत के लिए मतलब हमें कुछ गेस्ट गेस्ट आ रहे थे तो मैं उनके लिए कुछ बना रही थी। मतलब अभी मैंने स्टार्ट किया है मीठा बनाने से तो मैंने custurd बनाया था सबसे पहले और साथ साथ यहाँ फ्रूट भी कट कर रही थी। और custurd के जो है तीन से चार डब्बे जो है मैंने दूध जो है वो उबालने के लिए रख दिया था और उसके अंदर चीनी डालकर इसको छोड़ दिया था। और बाकी मैंने रफ़ान custurd के जो है पाँच चम्मच जो है उसके अंदर जो जो सादा दूध होता है उसके अंदर बिना गर्म वाला दूध, उसके अंदर मैंने अच्छे से जो है फेंट कर मतलब अच्छे से मतलब उसके चंक्स ना बने तो मैंने इतना उसको जो है मिक्स किया और उसके बाद मैंने इसके अंदर मिक्स कर दिया। और जब तक ये गाढ़ा नहीं होता तब तक हम इसको पकने देंगे। और नॉन स्टिक में यही है कि अगर आप नॉन स्टिक में पकाते हैं ना तो आपका बिल्कुल भी खाना बिल्कुल भी नीचे से नहीं लगता। और यही फैसिलिटी मुझे बहुत ज़बरदस्त लगती है कि मीठा देखे मैं इसको छोड़कर भी चली जाऊँगी चूल्हे पे, लेकिन ये फिर भी नीचे नहीं लगेगा। हम्म, तो देखें अच्छे से हमारा मीठा पक रहा है और दूसरी तरफ हम जो है गोश्त की भी तैयारी कर रहे हैं। <laughs> अचानक से जो है ना हमारी लाइट का जो है ना हमारा बल्ब ख़राब हो गया था और ये हमारे हस्बैंड जो है ना वो फ्रूट चाट बना रहे हैं, छोले और बाकी सारा फ्रूट। और बाकी यहाँ मैंने जो <clears throat> माश की दाल के बड़े बनाए थे, जो आपके साथ रेसिपी शेयर की थी कि इसको आप बना के डिफ्रीज़ कर दें, जो मैंने माश की दाल के अच्छे खासे मैंने बड़े बना कर रखे हुए थे, तो वो देखें आज काम आए। और ये custurd के लिए मैंने मैरिनेट कर दिया था, मतलब केले और अच्छे खासे मैरी बिस्किट और जो भी चूरा मैंने बनाया था तो उसका मैंने मैरिनेट कर दिया था। और ऊपर से मैंने custurd की लेयर लगा के इसके अंदर मैंने ऊपर से स्ट्रॉबेरीज रखी थी और ओरियो बिस्किट्स जो होते हैं वो मैंने फुल फुल रख दिए थे और उसके ऊपर मैं ओरियो की जो क्रीम है उसके छोटे छोटे से चंक्स बना दूँगी। और देखें यहाँ मेरी जो है वो चाट भी बन रही थी, तो मेरी सिस्टर ने कहा लाओ मैं इसको मिक्स मैरिनेट करती हूँ। तो देखिए मैंने custurd के ऊपर थोड़ा सा मिल्क पैक से जो है वो चंक्स बना दिए थे डॉट डॉट्स, और उसको हम डिफ्रीज़र वो फ्रिज में रख देंगे ठंडा होने के लिए। दूसरी तरफ मैं डेढ़ किलो चिकन की जो है Balochi tikka बना रही थी, जिसके लिए मैंने वो साबुत धनिया और ज़ीरा जो है इसको मैंने अच्छे से जो है भून लिया था। और भून कर मैंने निकाल कर कूटी तान जो होता है क्या कहते हैं उसको जिसमें मसाला कूटते हैं, तो मैंने उसके अंदर मसाला कूटने के लिए निकाल लिया था। और बाकी मैंने जो है ये मसाला बनाया था सारा, इसके अंदर सिर्फ अदरक लहसुन हरी मिर्ची जो आपने देखी इतनी सारी सिर्फ वो जाएंगी। और ये मैंने अच्छा खासा रोस्ट कर लिया था, रोस्ट करके इसको अच्छे से कूट लिया था। और हम इसके बाद सारा मसाला जो हमने निकाला हुआ है, मतलब जो पाउडर शेप वाला है, इसके अंदर कूट कर इसके अंदर डाल देंगे और इकट्ठा हम सारा मसाला डालेंगे।
और ये देखिए मैंने इसके अंदर मसाला बनाया था, सूखी मेथी, नमक, कुटी मिर्च, टाटरी पाउडर और काला नमक और भी दो तीन चीज़ें थी जो मुझे नाम <laughs> याद नहीं आ रहा। अच्छा जी तो मैंने सबसे पहले तेल के अंदर जो है वो चिकन डाल के, अदरक लहसुन डाल के मैंने इसको अच्छे से फ्राई करना है। जी हाँ तो इसको सिर्फ़ आपने तेल में ही बनाना है, पानी ज़रा सा भी नहीं लगना चाहिए इसके अंदर, क्योंकि अगर पानी लगा तो ये बिल्कुल अपना पानी वैसे भी चिकन जो है पानी छोड़ती है, लेकिन इसको आपने बिल्कुल तेज़ आँच पर जो है इसको फ्राई करना है। और आपने तेल इतना रखना है कि अभी आप आगे देखेंगे कि मेरी जब मैं डिश आउट करूँगी तो उसके अंदर तेल कितना है, क्योंकि ये ब्लैक मतलब जो पॉट है ना मेरा तो उसके अंदर आपको अभी तेल का पता नहीं चल रहा कि मैंने कितना तेल डाला है। तो मैंने इसके अंदर अदरक लहसुन डाल दिया और बाकी जो मैंने सारे मसाले रखे हुए थे तो वो मैंने उसके अंदर, वो भी मैंने सब कूट कर मसाला मिला चुकी हूँ और उसको मैं अच्छे से भून लूँगी तेज़ आँच पे जब तक इसका कलर ब्राउन मतलब जो कलर होता है मुर्गी का चेंज नहीं हो जाता। और मैंने हरी मिर्चों को बीच से सारे कट लगा दिए थे। आज तो जी बोल बोल के मेरी सांस फूल ली है, पता नहीं क्यों। जी तो देखिए मैंने अच्छा सा इसको फ्राई कर लिया है और बाकी मसाले दूसरे हाथ में रखेंगे बस जल्दी से ये अच्छा सा फ्राई हो जाए तो मैं इसके अंदर सारे मसाले डालकर भून लूँ। देखें, सारा मैंने इसके अंदर कूट लिया था आहिस्ता आहिस्ता और ये सारे मसाले अब हम इसके अंदर शामिल कर देंगे। पहले मैंने इसके अंदर हरी मिर्चें डाली क्योंकि हरी मिर्चों को जो है अच्छे से जो ये तेल है ना इसके अंदर आपने फ्राई करने हैं। उसके बाद आपने सारे मसाले डालने हैं। जो मैंने पूरा मसाले का बाउल बनाया था तो वो आपने डालने हैं। नेक्स्ट वीडियो में पूरी <laughs> मसाले में आपको एक एक चीज़ दिखाऊँगी कि मैंने क्या क्या डाला था इसके अंदर। लेकिन जो सरसरी सा मैंने आप लोगों को बताया है कि मैंने क्या क्या डाला था, बाकी है कि मैंने शरबत भी बना कर रख दिया था। खजूरें वगैरह निकाल के रख ली थी क्योंकि मेहमानों के आने से पहले पहले सब तैयारी करके रख दी थी। जो टेबल पे लगाने वाली चीज़ें होती हैं वो मैं पहले ही रख निकाल देती हूँ। और ये मैंने बड़ों के जो है ये भी मतलब अच्छे से सोक कर लिए थे पानी डालकर। दूसरी तरफ़ मैं बना रही थी बीफ का कौरमा क्योंकि हमें नियाज़ देनी थी अपनी दादी की। तो इस वजह से मैंने शान का कौरमा मसाला लिया और कुछ भी नहीं किया। सिर्फ़ और सिर्फ़ प्याज काटनी होती है। कौरमा बहुत ही आसान सी डिश है जो आपकी बहुत जल्दी से तैयार हो जाती है। सारी प्याज काटने के बाद इसको फ्राई करके बाहर निकाल लिया मैंने और उसके बाद मैंने जो है आलू जो है वो कट करके जो पकौड़े बनाएँगे हम शाम में आलू के, मैंने आलू को मसाला लगा के रख दिया। मतलब जो कुटी मिर्च होती है मैंने वो लगा कर रख दिया। बाकी है कि प्याज जो है मेरी ब्राउन हो रही है आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि साथ साथ बंदा काम भी यही करता है ना। तो कौरमे के लिए मैंने सारी प्याज जो है वो निकाल ली थी ताकि मैं इसको ग्राइंड कर लूँ। बाकी इसके अंदर मैंने बीफ डाल दिया था। बीफ मैंने उबाल कर रख लिया था क्योंकि मेरे पास ज़रा सा भी टाइम नहीं था, क्योंकि मुझे एंड टाइम पे पता चला था कि गेस्ट आ रहे हैं। तो इस वजह से मैंने बीफ जो है वो उसको अच्छा सा फ्राई कर लिया क्योंकि ठीक ना आए इस वजह से मैंने फ्राई किया। और बाकी फिर उसके बाद ये हमारा बल्ब जो है फ्यूज़ हो गया था, ये भी मेरे हस्बैंड दिखा रहे थे। <laughs> और देखिए मैंने दही के अंदर अच्छी सी जो है वो मैश कर ली थी सारी वो और ये मेरे पास एक बड़ा सा बाउल था दही बड़े का और जिसके अंदर मैंने सारे बड़े जो है वो सजा दिए थे। और दूसरी तरफ़ जो मेरे पास दही था आधा किलो, उसके अंदर जो मैंने चटनी बनाई थी, ग्रीन चटनी, उसके अंदर ग्रीन चटनी डाली है, थोड़ी सी इमली डाली है और हल्का सा नमक डाला है क्योंकि बड़ों में भी नमक था और थोड़ा सा बाद में नमक डाल लिया जाए तो वो ज़्यादा अच्छा है क्योंकि अगर तेज़ हो जाए ना तो वो क्योंकि रोज़ा होता है तो हम चेक मतलब टेस्ट नहीं कर सकते। जी हाँ, पकौड़ों समोसों के साथ हमारा जो custard है वो भी रेडी हो गया था और उसके बाद हमारे पापड़ भी मैंने फ्राई कर लिए थे अच्छे से और ये कुछ दस्तरखान मैंने इस तरह सजा दिया था। और ये हैं गुड़ के चावल, गुड़ के मीठे चावल। ये आलू के पकौड़े फ्राई किए थे और बाकी जो है ये मेरी क्रीम चाट जिसके अंदर मैंने क्रीम डाली थी, मायोनीज़ डाला था बहुत सारा और ये कुछ मसाले की क्लिप्स जो है वो बीच में आती जा रही हैं, मतलब वो पिक्चर्स जो है ना वो मैंने मसाले की खींची थी तो वही बस बीच में आ गई हैं। और ये मेरी जो है सैंडविचेस बनाए थे और समोसे तले थे और ये मेरी जो है फाइनल लुक जो है दही बड़ों का था और ये जो है मीठे चावल थे, गुड़ के चावल। सिर्फ़ इसके अंदर गुड़ था, जितने चावल लेंगे उतने ही गुड़ लेंगे, एक किलो चावल हैं तो एक किलो ही गुड़ डलेगा इसके अंदर। और ये क्रीम चाट थी मेरी और ये था मैंने आलू गोश्त मतलब लाइक कौरमा। और ये था मेरा Balochi tikka. और ये फाइनल लुक था हमारे दस्तरखान का। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह आप लोग <laughs> और आप लोगों को भी इस तरह दस्तरखान सजाने की तौफ़ीक दे। और मेरी दादी की नियाज़ थी, इस वजह से मैंने जो है वो सारा अहतमाम किया था। और अल्लाह ताला मेरी दादी को जो है जन्नतुल फ़िरदौस में आला मुकाम अता फ़रमाए। और मेरा नानी नानी की भी जो है नियाज़ की जो है वो दिलाई थी, लेकिन उसकी वीडियो जो है वो मैं नहीं बना सकी। और ये देखिए क्रीम चाट जिसके अंदर मैंने छोले भी डाले थे और ये कुछ बिरयानी भी थी जिसकी वीडियो मैं नहीं बना सकती थी। चलें ठीक है जी, अल्लाह हाफ़िज़।